नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज हम अपने इस वीडियो में GIC रिक्रूटमेंट 2021 के बारे में सभी जानकारियाँ देंगे। दोस्तों, General Insurance Corporation ने एक नया नोटिफिकेशन जारी किया गया है अपनी नई भर्तियों के लिए। तो General Insurance Corporation of India यह एक सरकारी कंपनी है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इसे चलाती है और इसने जो नई वैकेंसी निकाली है असिस्टेंट मैनेजर स्केल वन के लिए इसने नई वैकेंसी निकाली है। तो जो भी इच्छुक और अभ्यर्थी हों और योग्य अभ्यर्थी हों वे लोग अप्लाई कर सकते हैं। इसका एप्लीकेशन डेट 11 मार्च है। आपको चलिए हम सभी डेट्स बताते हैं। तो एप्लीकेशन 11 मार्च 2021 से स्टार्ट हो चुका है। इसका ऑनलाइन आवेदन होगा और जो लास्ट डेट है आवेदन का वो है 29 मार्च 2021 और जो लास्ट डेट है फीस पेमेंट का, एग्जामिनेशन फीस का, वो भी है 29 मार्च 2021 और एग्ज़ाम डेट जो है वो है आपका नौ पाँच दो हज़ार इक्कीस, मतलब कि 9 मई 2021 है। और एडमिट कार्ड जो आपका अवेलेबल हो जाएगा वो भी मई में ही अवेलेबल हो जाएगा एग्ज़ाम से पहले। और आपको बता दें आप एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में, तो जनरल और ओबीसी वालों के लिए साढ़े आठ सौ रुपये हैं और साथ ही साथ एससी, एसटी और फिजिकल हैंडीकैप्ड वालों के लिए, मतलब कि शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब्स और जो विकलांग हैं उनके लिए कोई शुल्क नहीं है और सभी कैटेगरी में जो फीमेल्स हैं उनके लिए भी कोई शुल्क नहीं है। आप जो अपना एग्जामिनेशन फ़ी जो पेमेंट करेंगे वो आप debit card, credit card, net banking, e wallet, cash card या फिर आईएमपीएस या फिर unified payment interface UPI fees के हिसाब से आप उस इसी इन्हीं गिवन मेथड्स से आप फीस पेमेंट करेंगे और किसी मेथड से आपका फीस पेमेंट नहीं हो पाएगा। तो अब आपको बता दें एज लिमिट, एज लिमिट जो है आपका जो काउंट किया जाएगा वो एक फरवरी 2021 से काउंट किया जाएगा। उस दिन तक आपका मिनिमम एज 21 साल होना चाहिए और मैक्सिमम एज 30 वर्ष होना चाहिए, मतलब न्यूनतम आयु 21 वर्ष और अधिकतम आयु 30 वर्ष। और इसका मतलब कि जो डेट होना चाहिए, डेट ऑफ बर्थ, वो टू टू नाइनटीन नाइन्टी वन से वन टू टू थाउजेंड के बीच में होना चाहिए। दोस्तों, एज रिलैक्सेशन जो नियम के अनुसार और दिया जाएगा, जिन जो को दिया जाता है नियमानुसार सरकारी, उनको और एज में छूट दिया जाएगा। और आपको अन्य वैकेंसी डिटेल्स के बारे में बताते हैं। सबसे पहले जनरल वालों के लिए 18 वैकेंसीज हैं और ओबीसी वालों के लिए 14 वैकेंसी, ईडब्ल्यूएस वालों के लिए मतलब इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन वालों के लिए 3 वैकेंसी है, एससी वालों के 5 वैकेंसी, एसटी वालों के लिए 4 वैकेंसी और टोटल 44 वैकेंसी हैं, 44 पद हैं। दोस्तों, अब आपको बताते हैं हम पोस्ट नेम कौन-कौन से पोस्ट हैं और उनमें कितना नंबर है, कितना खाली नंबर है, कितना पोस्ट है उसमें आया हुआ, कितना वैकेंसी है और उसके लिए क्या क्या योग्यता होनी चाहिए, ये सभी आपको बताते हैं। तो सबसे पहला आपका पोस्ट नेम है फाइनेंस चार्टर्ड अकाउंटेंट। इसके में टोटल पंद्रह पद आए हुए हैं, पंद्रह पोस्ट हैं और इसके लिए जो आपको योग्यता होनी चाहिए इसको भरने के लिए वो होना चाहिए bachelors in degree in any stream with sixty percent marks and C A exam passed. यदि आप सी ए एग्ज़ाम पास कर चुके हैं और आप बैचलर्स डिग्री में आपके पास स्नातक की कोई डिग्री है और वो सिक्सटी परसेंट के ऊपर है किसी भी अच्छे कॉलेज से या किसी भी कॉलेज से भारत सरकार जो विधि अनुसार बना हुआ हो, या फिर यदि आप एस सी और एस टी कैंडिडेट हो तो उस केस में फिफ्टी फाइव परसेंट यदि आपके पास मार्क्स हो तो आप इसके लिए भर सकते हैं। दोस्तों, और अगला पोस्ट का नाम है जनरल। इसमें भी पंद्रह पोस्ट हैं। इसके लिए भी आपके पास स्नातक की डिग्री होनी चाहिए कम से कम सिक्सटी परसेंट मार्क्स के, और यदि आप एस सी और एस टी हैं तो आपके लिए पंद्रह पचपन परसेंट मार्क्स आपका होना चाहिए। दोस्तों, अगला जो पोस्ट है वो है लीगल। इसमें चार पद हैं और इसमें जो योग्यता होनी चाहिए आपके भरने के लिए वो होनी चाहिए आपके bachelor's degree in law LLB और कम से कम साठ परसेंट मार्क्स के हिसाब से आपके पास स्नातक की डिग्री होनी चाहिए लॉ में, एलएलबी आपका किया होना चाहिए। और यदि आप एससी और एसटी हैं तो आपके लिए पचपन परसेंट मिनिमम मार्क्स होना चाहिए आपके ग्रेजुएशन में। अगला पोस्ट है इंश्योरेंस। इसमें दस भर्तियां आई हुई हैं, दस पद हैं और बैच इसमें भी बैचलर्स डिग्री चाहिए किसी भी स्ट्रीम से हो आप और किसी भी विषय से हो, और आपके पास कम से कम साठ परसेंट हो आपके बैचलर्स में, या फिर आपका डिप्लोमा इन General Insurance हो, इसकी डिग्री हो, या फिर risk management, life insurance field, F C I I, S C S T यदि आप हैं तो आपका पचपन परसेंट मार्क्स भी हो जाएगा। यदि आपका बैचलर्स में फिफ्टी फाइव परसेंट के ऊपर है तो आप इसके लिए योग्य हैं। दोस्तों, आपको बता दें कुछ एग्ज़ाम सेंटर्स के बारे में। तो उत्तर प्रदेश में लखनऊ हो सकता है, मध्य प्रदेश में भोपाल है, बिहार में पटना है, और यूनियन टेरिटरीज में नई दिल्ली एनसीआर है, और राजस्थान में जयपुर है, और भी मतलब पूरे भारत में बहुत डिस्ट्रिक्ट्स हैं जिसमें एग्ज़ाम सेंटर्स रहेंगे। तो ये इसमें कुछ एग्जांपल्स है, इसको हम बताएं आपको। अब आपको बता दें जो gic रिक्रूटमेंट आई है असिस्टेंट मैनेजर पोस्ट की, उसकी सैलरी कितनी होगी। तो इसमें बेसिक पे दिया गया है बत्तीस हज़ार सात सौ पंचानवे पर मंथ प्रति माह, और इसमें स्किल्स दिए गए हैं आपके यहाँ पे, और साथ ही साथ इसमें अलाउंसेस भी दिया जाएगा, आपको भत्ते भी दिए जाएंगे, D A, H R A, C C A इत्यादि इसमें दिए गए हैं। और लगभग मान के चलिए कि sixty five thousand per month आपको मिलेगा, साथ में और भी बेनिफिट्स मिलेंगे, मतलब पैंसठ हज़ार प्रति माह मिलेगा और साथ साथ कई फ़ायदे और मिलेंगे। दोस्तों, बहुत ही अच्छी पोस्ट है।
तो अब इसके लिए पूरी प्रक्रिया क्या होगी, सिलेक्शन प्रोसीजर, ये आपको बताते हैं किस प्रकार सेलेक्ट किया जाएगा कैंडिडेट्स को, किस प्रकार शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा। तो सबसे पहले आपका बेसिक ऑनलाइन टेस्ट होगा और उसके बाद ग्रुप डिस्कशन होगा और इंटरव्यू होगा, उसके बाद मेडिकल भी होगा। इस प्रकार से आप जो इसमें क्वालिफाई कर जाएगा सब में वो सेलेक्ट हो जाएगा। दोस्तों आपको बता दें जो ऑनलाइन टेस्ट होगा उसमें टोटल 123 प्रश्न आएंगे, जिसमें से 120 प्रश्न बहुविकल्पी प्रश्न होंगे, ऑब्जेक्टिव टाइप, और जो तीन बचे हुए हैं वो डिस्क्रिप्टिव टाइप होंगे। और ये टोटल जो है डेढ़ सौ अंक का होगा पेपर, मतलब 150 अंक मार्क्स का होगा ये पेपर। तो इस प्रकार से ये रही पूरी जानकारी आपका gic पोस्ट के बारे में जो रिक्रूटमेंट आई है gic में नई पोस्ट के लिए। दोस्तों यदि ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें और इस वीडियो को शेयर करें। हमारे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें यदि अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो। Thanks for watching this video. धन्यवाद।